कि संसार का पहला मानव कौन था? संसार में अनेक धर्म हैं, जिनमें हिंदू, मुस्लिम, सिख और इसाई धर्म मुख्य हैं. सभी धर्मों में हिंदू धर्म को सबसे प्राचीन माना गया है. कहा जाता है कि हिंदू धर्म की उत्पत्ती मनुष्य की उत्पत्ती से भी पहले हुई थी हिंदू धर्म का वास्तविक नाम वैदिक धर्म अथवा सनातन धर्म है हिंदू शब्द की उत्पत्ती सिंदू शब्द से मानी जाती है सिंदु एक नदी है जिसका उद्गम स्थल हिमाले पर मान सरूवर है यह एशिया की सबसे लंबी नदियों में से एक है प्राचीन काल में रिशियों ने भारत वर्ष को हिंदु स्थान नाम दिया जिसका अपभरंच हिंदुस्तान हो गया हिंदु एक धर्म नहीं अपितु जीवन पद्धिती है जिसे अलग-अलग स्थान से भारत में आये लोगों ने धर्म का नाम दे दिया प्राचीन काल में भारत वर्ष में सभी लोग इसी जीवन पद्धिती का अनुसरन करते थे उस समय कोई और धर्म नहीं था यदि इस विशे पर चर्चा करें कि सनातन जीवन पद्धिती की उत्पती मानव की उत्पती से भी पहले हुई थी तो प्रश्ण यह उठता है कि प्रिथवी पर प्रथम मानव कौन उत्पन्न हुआ जिसने इस जीवन पद्धिती का अनुसरन किया और संसार को आगे बढ़ाया वैदिक धर्म ग्रंथों के अनुसार इस स्रिष्टी की रचना ब्रह्मा द्वारा की गई जब ब्रह्मा जी भगवान विष्णु की नाभी से उत्पन्न हुए तो वो किमकर्तव विविमूर हो गए उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि उन्हें क्यूं उत्पन्न किया गया है तब भगवान विष्णु ने उन्हें स्रिष्टी की रचना का आदेश दिया इस आदेश का पालन करते हुए स्रिष्टी की रचना हेतु ब्रह्मा जी ने सबसे पहले स्वयंभूव मनु को उत्पन्न किया जो पृत्वी के प्रथम पुरुष थे मनु के साथ ही ब्रह्मा जी ने शत्रूपा नामक स्त्री को उत्पन्न किया इनके पश्चाद ब्रह्मा जी ने अनेक मानस पुत्रों को उत्पन्न किया जिन्होंने इस रिष्टी का विस्तार करने के लिए भिन भिन रूप से योगदान दिया मनु से ही मानव शब्द की उत्पत्ती हुई संस्कृत भाषा के मनुष्य शब्द की उत्पत्ती भी मनु के नाम से ही हुई कहा जाता है कि अंग्रेजी का मैन शब्द भी मनु से ही निकला है संसार के सभी मनुष्य मनु की ही संताने है महा भारत में आठ मनुओं का उल्लेख है जबकि श्वेत वरहा कल्प में चौधा मनु के नाम उलेखनिये है ब्रह्मा का एक दिन कल्प कहलाता है एक कल्प में चौधा मनु होते हैं प्रत्येक मनु के काल को मनवंतर कहा जाता है वर्तमान के मनु का नाम वैवस्वत है जो सात्वे मनु है स्वयम्भुव मनु के अतरिक्त अन्य तेरह मनु स्वयम्भुव मनु के कुलके ही थे स्वयम्भुव मनु और शत्रूपा की पाँच संताने हुई जिन में उत्तान पाद और प्रियवरत नामक दो पुत्र और आकूती, देवहूती और प्रसूती नामक तीन करने आये थी उत्तान पाद की सुनीती वा सुरुची नामक दो पत्निया थी सुनीती से ध्रुव और सुरुची से उत्तम नामक पुत्र प्राप्त हुए उत्तानपाद और सुनीती पुत्र ध्रुव भगवान विश्णु के परम भक्त थे और बाद में ध्रुव एक तारा बन गए थे मनु के दूसरे पुत्र प्रियवरत का विवाह भहिशर्मती के साथ हुआ जो विश्युकर्मा की पुत्री थी स्वयंभूव मनु की पुत्रियों में आकुती का विवाह प्रजापती रुची, प्रसूती का विवाह प्रजापती दक्ष और देवहूती का विवाह प्रजापती कर्दम के साथ हुआ और इस प्रकार स्वयंभूव मनु से स्रिष्टे का प्रसार हुआ परन्तु वहीं यदि इसाईयों की धार्मिक पुस्तक बाइबिल की बात करें तो इसमें उलेखनी यह है कि प्रथम मनुष्य की उत्पत्ति इश्वर की चाया से हुई इस मनुष्य का नाम एडम था यदि वैदिक धर्म ग्रंतों की माने तो वास्तव में सबसे प्राचीन धर्म सनातन धर्म के प्रथम व्यक्ति मनुष्य दुनिया के पहले मानव थे तो मित्रों आपके अध्यायन और जानकारी के अनुसार क्या सत्य है